आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, अपना क्वेश्चन है seven people P Q R S T U and V live on separate floor. Ground floor is one, just above floor is second and so on until top most floor is seventh floor. अपने को क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि सेवन पर्सन है P Q R S T U और वी, जो अलग अलग फ्लोर पे रहते हैं। जो ground floor है वो कौन सा है? फर्स्ट है, उसके बाद है सेकंड, और जो सबसे ऊपर वाला फ्लोर है वो कौन सा है? सेवन फ्लोर है। देन हम इसको अरेंज कर देते हैं। देन हम लिख देते हैं ground floor है जो वन है, फिर सेकंड है, फिर थर्ड है, फिर फोर्थ है, फिफ्थ है, सिक्स है, एंड सबसे ऊपर वाला फ्लोर है वो कौन सा है? सेवन्थ फ्लोर है। आगे क्वेश्चन में हमें बोल रहा है there are more than three gap between P and S. P और एस के बीच में कितने का गैप है? मोर देन थ्री, मतलब थ्री से ज्यादा का। तो P को हम कैसे अरेंज कर सकते हैं? P सबसे ऊपर हो सकता है, one two three four, four का गैप हो सकता है P और S के बीच में। ओके, सेकेंड केस क्या बन रहा है? सेकेंड केस क्या बन रहा है कि P और S के बीच में कितने का गैप हो सकता है? फोर का, फाइव का गैप हो सकता है। मोर देन थ्री मतलब फोर का गैप हो सकता है, या तो या कितने का गैप हो सकता है? फाइव का गैप हो सकता है। एक कंडीशन ये भी बन सकती है, मे बी एस ऊपर और P कहाँ हो? नीचे हो, और एस ऊपर और P कहाँ हो? नीचे हो। मोर देन थ्री मतलब या तो फोर का गैप होगा या फाइव का गैप होगा। तो P और S हमने बना दिया है और उनके बीच में फोर और फाइव का गैप हमने चार केस ले लिए हैं। ओके, देन आगे क्वेश्चन में हमें बोल रहा है Q lies just above the floor in which V live. Q जो है वो उस फ्लोर पे रहता है जिस फ्लोर पे कौन रहता है? वी लिव करता है। तो Q जो है वो उस फ्लोर पे रहता है जो वी से जस्ट ऊपर है। वी से जस्ट ऊपर वाले फ्लोर पे कौन रहता है? Q रहता है। मतलब Q और V की कंडीशन कैसे बनेगी? ऐसे बनेगी, ठीक है, जस्ट ऊपर बन रहा है। आगे क्वेश्चन में बोल रहा है there is one floor gap between V and R, और V और R के बीच में कितने फ्लोर का गैप है? वन फ्लोर का गैप है, मतलब V और R के बीच में वन फ्लोर का गैप है। तो ये सारे एक साथ आएंगे। ओके, आगे क्वेश्चन में हमें बोल रहा है U lives below the P floor but not just below. जो U है ना वो कहाँ पे रहता है? P से नीचे रहता है। देन देखो ये वाला केस तो रॉन्ग हो गया क्योंकि इसमें P सबसे नीचे हो रहा है। देन ये केस तो हमारा रॉन्ग हो गया। क्वेश्चन में हमें क्या बोल रहा है कि जो U है वो कहाँ रहता है? P के नीचे रहता है। ओके, तो U को हमने P के नीचे बना दिया, लेकिन जस्ट नीचे नहीं रहता, जस्ट नीचे नहीं रह सकता U P के।
देन इसमें तो P के नीचे एक ही केस बन रहा है, यहाँ पे U रह सकता है। तो ये वाली कंडीशन क्या हो रही है, रॉन्ग हो रही है, क्योंकि इसमें जस्ट नीचे आ रहा है। तो ये दो केस तो हमारे रॉन्ग हो गए हैं। आगे हम देखते हैं, आगे हमें बोल रहा है कि there is one floor gap between T and Q. Q तो ये रहा, T इसके ऊपर रहेगा और इन दोनों के बीच में कितने का गैप है, एक फ्लोर का गैप है। ओके, T फिर एक फ्लोर का गैप है, फिर Q, then V, फिर एक फ्लोर का गैप है, देन R। तो हम ऐसे अरेंज करेंगे। देन अगर हम इसको T को यहाँ अरेंज करते हैं, एक फ्लोर का गैप यहाँ पे कौन आ जाएगा, Q, फिर V, फिर एक फ्लोर का गैप, फिर R आ जाएगा। सेम अगर यहाँ पे अरेंज करें तो T ऊपर आएगा, एक फ्लोर का गैप Q आ जाएगा, एक Q के जस्ट नीचे V आएगा एंड V के बाद में एक फ्लोर का गैप और R आएगा। ये केस बन रहा नहीं है। देन ये वाला कंडीशन भी हमारी क्या हो गई, रॉन्ग हो गई। अब हमें क्वेश्चन में क्या बोल रहा था कि P जो है वो कहाँ है, U के ऊपर है। इसका मतलब U कहाँ पे हो सकता है, यहाँ पे हो सकता है। तो हमने पूरी तरह से अरेंज कर दी है कि ground floor पे कौन आ रहा है, R आ रहा है, और टॉप फ्लोर पे कौन सा आ रहा है, सेवन आ रहा है। ओके, एंड T और Q के बीच में एक का गैप है, T और Q के बीच में वन का गैप है। Q जो है वो V के जस्ट ऊपर है तो जस्ट ऊपर हो रहा है, और V और R के बीच में एक का गैप है, V और R के बीच में एक का गैप है। तो हमारी सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। तो जो केस फर्स्ट है वो हमारा क्या हो गया, राइट हो गया है। अब इस पे बेस्ड हम क्वेश्चन करते हैं। देन हमारा क्वेश्चन है, who among the following person live just above the T floor. तो अपना क्वेश्चन है कि कौन सा पर्सन है जो टी के जस्ट ऊपर रहता है। तो टी के जस्ट ऊपर कौन है, तो टी के जस्ट ऊपर कौन रह रहा है, P रह रहा है। P कौन से ऑप्शन में आ रहा है, ऑप्शन नंबर वन में। देन ऑप्शन नंबर वन अपना क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। ओके, देन अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, देन अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following person live on the ground floor. Ground floor पे कौन सा पर्सन रहता है, तो ground floor पे कौन सा पर्सन रह रहा है, R। देन R कौन से ऑप्शन में आ रहा है, ऑप्शन नंबर फोर में। देन ऑप्शन नंबर फोर अपना क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। ओके, देन अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following does not belong to that group. कौन सा ऑप्शन है जो एक पर्टिकुलर ग्रुप से बिलोंग नहीं करता है। देन हम देख लेते हैं, सबसे पहले फर्स्ट ऑप्शन में क्या है, R। तो R कौन से फ्लोर पे रहता है, फर्स्ट पे। सेकेंड ऑप्शन में है Q, देन Q कौन से फ्लोर पे रह रहा है, फोर्थ पे। उसके बाद में है P, देन P कौन से फ्लोर पे रह रहा है, तो हम चेक कर लेते हैं P कौन से फ्लोर पे है, सेवन पे। एंड उसके बाद में लास्ट ऑप्शन है V, तो V कौन से फ्लोर पे है, तो V को चेक कर लेते हैं, V कौन से फ्लोर पे है, थर्ड फ्लोर पे है।
देन देखो ये भी ऑड नंबर फ्लोर पे रहता है, ये भी ऑड नंबर फ्लोर पे रहता है और ये भी ऑड नंबर फ्लोर पे रहता है, लेकिन जो Q है वो कौन से नंबर फ्लोर पे रहता है? इवन नंबर फ्लोर पे रहता है। ओके, ये तीनों के तीनों तो ऑड नंबर फ्लोर पे रह रहे हैं, लेकिन जो Q है वो फोर यानी इवन नंबर ऑफ फ्लोर पे रह रहा है। देन अलग कौन सा हो गया? Q हो गया। तो Q कौन से ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर टू में। देन ऑप्शन नंबर टू अपना क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। ओके।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।